शक्ति दे भगवान। क्या ही बोलूं मैं। फिलहाल सर में थोड़ा सा दर्द और थोड़ा इमोशनल ट्रॉमा में हूं, क्योंकि मैंने देख ली है प्राइम वीडियो पर आई Ananya Panday starrer Call Me Bae. और सच बताऊं, लग रहा है जैसे मैं इस दुनिया का हूं ही नहीं, मैं इस दुनिया से बिलोंग ही नहीं करता, ऐसी दुनिया बताई गई है इसमें। क्यों ऐसा बोल रहा हूं, बताता हूं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, डबल स्मार्ट के वक्त ही मैंने कहा था कि बहुत सारा अच्छा कंटेंट देख लेने के बाद हमारा जब दिमाग अच्छे चीजों से भर जाता है तो उसको इक्वल करने के लिए कुछ ऐसा कंटेंट हम कंज्यूम कर लेते हैं जिसको देखने की घंटा जरूरत नहीं होती। लेकिन कीड़ा वो है कि मानता नहीं। तो आई रियलाइज कि हमारी स्ट्रगल क्वीन की Call Me Bae बाई जो भी है वो आई है प्राइम वीडियो पर। और जब मैंने ये सीरीज देखी तो मेरी डबल स्मार्ट के लिए इज्जत ना बहुत ज्यादा बढ़ गई, क्योंकि उसमें सिर्फ दो ढाई घंटे टॉर्चर था और इसमें आठ एपिसोड का टॉर्चर है। सब चालीस मिनट के आसपास वाले एपिसोड, यानी ऑलमोस्ट पांच घंटे। और क्या है स्टोरी में, क्या दिखाया या क्या सिखा रही है सीरीज। देखो, अगर तुमने सोशल मीडिया पे कोई भी चीज पोस्ट नहीं की, मतलब कि वो तुम्हारे लाइफ में कभी हुई ही नहीं है। मतलब कई साल पहले तुम्हारे माँ बाप का जन्म ही नहीं हुआ, उनकी शादी भी नहीं हुई, उनके बीच में वो सब हुआ ही नहीं, तुम पैदा भी नहीं हुए, क्योंकि ये सब सोशल मीडिया पे पोस्ट ही नहीं किया गया। <laughs> और साला अमीरी इतनी दिखाई गई है कि आईआईएम पास आउट बंदे को सिर्फ टाई बांधने के लिए रखा हुआ है। भाई साहब, बिजनेस इतना बड़ा है कि टेस्ला के एलॉन मस्क के साथ मीटिंग है, पैसा इतना है कि साला लड़की खुशी खुशी गोल्ड डिगर बन रही है, और कॉन्फिडेंस इतना है कि गोल्ड डिगर के जगह डायमंड लवर बोल के कवर भी कर रहे हैं। भाई अमीरी दिखाओ ना, नो प्रॉब्लम, लेकिन इतना ओवर फैसिनेट करने की भी जरूरत नहीं है कि सब नकली लगने लगे। या शायद अमीर लोगों का ऐसा ही होता है। सही है, गरीब लोगों को क्या पता। कोई अमीर ये अगर वीडियो देख रहा है तो कमेंट में बताना जरा कि तुम्हारे यहाँ भी कुछ ऐसा ही होता है क्या? क्या तुम भी चॉपर से जाते हो शॉपिंग करने के लिए? खैर, लेकिन इतना पैसा होने के बाद भी जब तुम्हारे अपने साथ में नहीं है तो लाखों में सोशल मीडिया फॉलोअर होने का क्या मतलब। और इस सीरीज में Ananya Panday का कैरेक्टर इसी प्रॉब्लम को फेस कर रहा है और उसके फ्रेंड्स में अब सिर्फ उसके हाई ब्रांडेड बैग्स ही है जिससे वो बातें करती रहती है या फीलिंग्स शेयर करती रहती है। लेकिन जब वो अपने इस अकेलेपन को दूर करने जिम ट्रेनर के पास जाती है तो उसका अमीर हस्बैंड उसे घर से बाहर निकाल देता है, क्योंकि जिम ट्रेनर के साथ मैं मैं क्या बोलूं यार, छोड़ो यार। और अब इस ओवर प्रिविलेज लड़की का होता है रियल स्ट्रगल शुरू। तो अगर इस स्ट्रगल को आपको देखना है तो देख लो सीरीज। वैसे बता दूं कि ये स्पेशली जेन जी के लिए बनी हुई सीरीज है, क्योंकि बहुत से जेन जी स्टाइल्स के वर्ड्स, एक्सेंट इसमें यूज किए गए हैं, ढेर सारी इंग्लिश है और बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स और सोशली एक्टिव लोगों का रेफरेंस है इसमें। तो अगर तुमको थोड़ा बहुत जनरल नॉलेज है तो ही इसके डायलॉग्स आपको समझ में आएंगे, नहीं तो गूगल करना पड़ सकता है। और इन सबको दिखाने के चक्कर में स्टोरी पे काम करना भूल गए हैं मेकर्स। बस फीमेल ओरिएंटेड स्टोरी है जिसमें स्टोरी कम और ग्लैमर ज्यादा है, और इन फीमेल्स के पास हर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक बहन कोड है, ब्रो कोड की तरह बहन code. And sometimes I feel के इनके बहन कोड में एक लेटर मिसिंग है। वैसे एक चीज अच्छी है Ananya Panday के कैरेक्टर में कि वो एक अच्छे दिल की लड़की है जो बिलीव करती है कि kindness never goes out of fashion, और काइंडनेस भी इसलिए क्योंकि वो अमीर है। खैर, ये एक ऐसी वेब सीरीज है जिसको आप फोन पे रील्स देखते हुए, टीवी पे न्यूज सुनते हुए, यूट्यूब पे योगीपीडिया न्यूज चेक करते हुए या फिर सोते हुए, नहाते हुए, बाथरूम में और भी कुछ करते हुए सीधा इग्नोर कर सकते हो। No recommendations from my side, बाकी मर्जी आपकी। No stars from my side again. Stars को आज मैं इज्जत दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, all the best.